सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ रेडमी की तरफ से एक नया स्मार्टफोन Redmi 9i, जो भी हाल ही में लॉन्च हुआ है। तो इस वीडियो में मैं इस मोबाइल की Unboxing करके आपको बताऊंगा इस मोबाइल में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं और आपको ये मोबाइल ख़रीदना चाहिए या फिर नहीं ख़रीदना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। अगर आप एक मोबाइल ख़रीदने की सोच रहे हैं दोस्तों, ये मोबाइल लॉन्च हुआ है आठ हज़ार तीन सौ रुपये में। इतने का ये मोबाइल आपको ऑनलाइन मिल जाएगा। चलिए देखते हैं आठ हज़ार तीन सौ में इसके साथ क्या-क्या मिलता है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले आपको रखा हुआ मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं एक मिनी बॉक्स दिया गया है जिसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल। कवर इसके साथ आपको नहीं दिया गया, वो आपको अलग से ही खरीदना पड़ेगा। इसके बाद मिलती है डेटा केबल, जिसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं, लेकिन कमी यह है इसके साथ आपको टाइप सी केबल नहीं मिलती। ये USB to micro USB cable है, अगर टाइप सी केबल होती तो काफ़ी अच्छा रहता। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये ब्लैक कलर में चार्जर, जिसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का ही। तो ये सिंपल सा दस वाट का ही चार्जर है। फास्ट चार्जर तो आपको नहीं मिलता क्योंकि कीमत काफ़ी कम है। अब ये सारा सामान आपको मिलता है आठ हज़ार तीन सौ रुपये में रेडमी के नाइन आई के साथ। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स आपको नॉर्मल ही दिए गए हैं। दो कमी लगी इसके अंदर मुझे, एक तो कवर होना चाहिए था, दूसरा टाइप सी केबल का सपोर्ट नहीं मिलता। अगर टाइप सी केबल भी होती तो बहुत अच्छा रहता। तो इस चीज़ में तो ये मोबाइल एवरेज ही है। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इसके अंदर आपको डिज़ाइन मिलता है हार्ड प्लास्टिक के टाइप का। तो डिज़ाइन की जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है, आपको स्क्रैचेस की प्रॉब्लम बहुत कम देखने को मिलती है इसके बैक पैनल पे। डिज़ाइन की क्वालिटी में ये मोबाइल काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। बाकी आप देख सकते हैं ब्लैक कलर आपको कुछ इस तरीके से मिल जाता है, काफ़ी सिंपल सा ही डिज़ाइन। कैमरे के नीचे से आपको कुछ इस तरीके से लाइनिंग दी गई है जिसके अंदर आपको मिल जाती है रेडमी की ब्रांडिंग। तो दोस्तों लुक वाइज तो डिज़ाइन इसका बिल्कुल सिंपल ही है, ज़्यादा खास आपको डिज़ाइन नहीं मिलता। बाकी क्वालिटी डिज़ाइन की काफ़ी अच्छी है। एक कमी यह है इसके अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं दिया गया, अगर फिंगरप्रिंट स्कैनर होता तो काफ़ी अच्छा रहता। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में, तो पीछे की तरफ इसमें आपको एक ही कैमरा मिलता है तेरह मेगापिक्सल का, फ्रंट कैमरा है पाँच मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस वैसे तो इसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ही मिल जाती है, बाकी इससे और ज़्यादा अच्छे स्मार्टफोन्स आपको देखने को मिल जाते हैं इस रेंज के अंदर, इससे ज़्यादा अच्छे कैमरे वाले। फिर भी दोस्तों कैमरा मुझे इसका काफ़ी अच्छा लगा। आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इस मोबाइल का डिज़ाइन कैसा लगा ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। डिज़ाइन को लेकर मुझे ये मोबाइल एवरेज ही लगा। चलिए बात कर लेते हैं डिस्प्ले के बारे में। तो इसके अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ मिलता है सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस का, तकरीबन साढ़े छः इंच की इसके अंदर आपको डिस्प्ले मिल जाती है। तो डिस्प्ले साइज़ तो इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छा दिया गया है और इसके अंदर आपको I P S H D plus display मिलती है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी दी गई है। अब एक्चुअल में डिस्प्ले की क्वालिटी कैसी है मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले बात करें यूज़र इंटरफेस के बारे में, तो यूज़र इंटरफेस इसके अंदर आपको कुछ इस तरीके से दिया गया है।
आप राइट साइड पे स्वाइप करेंगे, आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। इसमें आपको होम स्क्रीन पे ही सारी ऐप्स दी गई हैं। यूज़र इंटरफेस के अंदर मुझे ये मोबाइल नॉर्मल ही लगा, बाकी आपकी पसंद की बात है कि अंदर से Features आपको इसके देखने में कैसे लग रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों इस मोबाइल की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। अब इसके डिस्प्ले के अंदर जो आपको डिज़ाइन मिलता है वो मिलता है नॉच वाला, कुछ इस तरीके से नॉच दी गई है और डिस्प्ले के अंदर आपको एजिस बेजल्स भी काफ़ी कम दिए गए हैं। तो डिस्प्ले के डिज़ाइन के अंदर ये मोबाइल काफ़ी अच्छा है, साइज़ भी काफ़ी अच्छा दिया गया है और अगर आप क्वालिटी देखेंगे डिस्प्ले की तो वो भी रेट के हिसाब से इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। ब्राइटनेस भी ठीक है। तो दोस्तों डिस्प्ले को लेकर ये मोबाइल काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। इसके अलावा इसके अंदर आपको एक खूबी ये मिलती है, इसका जो डिज़ाइन है साइड से वो कर्व्ड है, तो ग्रिप करने में ये मोबाइल काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है। अगर फिंगरप्रिंट स्कैनर भी होता तो बहुत अच्छा रहता, क्योंकि कीमत भी आठ हज़ार तीन सौ है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इस मोबाइल को आपको सिम की ट्रे दी गई है। अच्छी चीज़ ये है इसके अंदर आपको सिम की ट्रे ऐसे मिलती है जिसके अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। ये खूब इसके अंदर आपको मिल जाती है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो इस मोबाइल में आपको चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर, माइक दिया गया है। हेडफोन जैक आपको इसमें ऊपर की तरफ मिलता है। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स, उसी के ठीक नीचे पावर का बटन। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो हेडफोन जैक दिया गया है। I R blaster इसके अंदर आपको नहीं मिलता, जिससे आपका एम रिमोट काम करता है, तो टीवी वगैरह आप इस मोबाइल से नहीं चला सकते। इसके अंदर आपको आठ हज़ार तीन सौ में मिलती है चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। तो रैम और स्टोरेज इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी दी गई है और चौंसठ जी बी में से इसके अंदर आपको फ्री मेमोरी मिलती है इक्यावन जी बी के आसपास। इतनी स्टोरेज इसके अंदर आपको फ्री दी गई है। इसी के साथ दोस्तों अच्छी चीज़ ये है इसके अंदर आपको एंड्रॉयड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है, एंड्रॉयड टेन। ये खूबी भी इसके अंदर आपको मिल जाती है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो इसके अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। इस मोबाइल के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी के अंदर ये मोबाइल काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो इसके अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का जी ट्वेंटी फाइव प्रोसेसर। अगर आप एक नॉर्मल यूज़र ही हैं, जैसे आपको व्हाट्सएप, यूट्यूब वगैरह यूज़ करना है तो, तो ये मोबाइल आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। लेकिन अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, आपको परफॉर्मेंस अच्छी चाहिए तो इसके अंदर आपको उस लेवल की परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिलती, क्योंकि ये मोबाइल नॉर्मल यूज़ के हिसाब से ही है। इसके अंदर आपको इतना अच्छा प्रोसेसर नहीं दिया गया, ये मुझे इसमें कमी लगी। अब ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती है रेडमी के नाइन आई में तिरासी सौ रुपये में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इस मोबाइल को खरीदना चाहिए या फिर नहीं खरीदना चाहिए। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो इस मोबाइल में कैसी है कैसी नहीं, क्योंकि इसके अंदर कुछ खूबियाँ भी हैं और कुछ कमियाँ भी। तो अगर आपको अच्छी डिस्प्ले चाहिए तो आप ये मोबाइल ले सकते हैं। इसके अंदर आपको डिस्प्ले का साइज़ भी, डिज़ाइन भी और क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। डिस्प्ले को लेकर ये मोबाइल काफ़ी अच्छा है। और दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा, तो कैमरे की परफॉर्मेंस फिर भी इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी दी गई है। अच्छे कैमरे के लिए आप ये मोबाइल ले सकते हैं। कैमरा इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। इसके अलावा अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की परफॉर्मेंस, आपको प्रोसेसर अच्छा चाहिए तो आप इस मोबाइल को स्किप कर दिएगा, कोई और सा स्मार्टफोन देख लीजिएगा, क्योंकि इसके अंदर आपको उस लेवल की परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिलती। इसमें कमी है, इतना अच्छा प्रोसेसर नहीं दिया गया।
और दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी, तो बैटरी इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी दी गई है। अच्छी बैटरी के लिए आप ये मोबाइल ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन, तो डिज़ाइन तो इसके अंदर आपको नॉर्मल ही मिलता है, इतना अच्छा डिज़ाइन आपको नहीं दिया गया। अच्छे डिज़ाइन के लिए आप कोई और सा स्मार्टफोन देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का फिंगरप्रिंट स्कैनर, तो वो इसके अंदर कमी है, इसके अंदर नहीं मिलता। आप इस मोबाइल को स्किप कर दिएगा। आखिर में दोस्तों अगर आपको रैम और स्टोरेज अच्छी चाहिए तो इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज है। इसकी कीमत के हिसाब से काफ़ी अच्छी दी गई है। तो दोस्तों तीन कमियां हैं इस मोबाइल के अंदर। एक तो इतना अच्छा प्रोसेसर नहीं दिया गया, दूसरा फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं है और तीसरा डिज़ाइन नॉर्मल है। बाकी चार चीज़ें इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती हैं। रैम और स्टोरेज अच्छी है, डिस्प्ले काफ़ी अच्छी है, तीसरा इसके अंदर आपको कैमरा अच्छा दिया गया है और चौथा इसकी बैटरी अच्छी है। तो अगर आपके लिए चार खूबियाँ मैटर करती हैं जो इसके अंदर काफ़ी बढ़िया हैं, तो आप ये मोबाइल ले सकते हैं आठ हज़ार तीन सौ में। लेकिन अगर आपके लिए तीन चीज़ें बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं, आप इनके साथ बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते, फिंगरप्रिंट स्कैनर, प्रोसेसर और इसी के साथ अच्छा डिज़ाइन लुक वाइज, तो दोस्तों ये मोबाइल आप स्किप कर दिएगा, कोई और सा स्मार्टफोन देख लीजिएगा। इसकी कीमत को देखते हुए मुझे ये मोबाइल एवरेज ही लगा। इसकी सबसे बड़ी कमी यही लगी, प्रोसेसर इतना अच्छा नहीं दिया गया। कम से कम प्रोसेसर तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होना चाहिए था। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती है रेडमी के 9i में। अब दोस्तों कमेंट करके बताइएगा आप, आपको ये मोबाइल कैसा लगा। आप इस मोबाइल को आठ हज़ार तीन सौ में ख़रीदना पसंद करेंगे या फिर नहीं, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। और अगर आपको इस मोबाइल का कंपैरिजन देखना है किसी और मोबाइल के साथ, रेडमी या फिर किसी और ब्रांड के, तो ये चीज़ भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं पूरी कोशिश करूँगा आपकी पसंद की वीडियो जल्दी लेकर आने की। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।